नमस्ते दोस्तों, मेरे YouTube channel radha swada में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बनाएंगे बहुत ही स्पेशल Potato snacks या फिर Potato nuggets. ये खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी, इतना चटपटा और इतना ज़्यादा क्रिस्पी होता है कि अगर आप इसे एक बार खाएंगे तो आप सारे आलू के स्नेक्स को भूल जाएंगे। इसका जो टेस्ट है बहुत ही ज़्यादा लाजवाब होता है। तो इस Potato snacks को आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही ईजी है इसे बनाना और इसे बच्चे बड़े सभी बहुत ही ज़्यादा पसंद करते हैं। तो इस Potato snacks को आप एक बार बनाएं और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। और देखिए ये कितना ज़्यादा क्रिस्पी है। इस वीडियो को मैं लगभग एक घंटे के बाद शूट कर रही हूँ फ्राई करने के, तब भी ये देखिए कितना ज़्यादा बिल्कुल क्रिस्पी है। तो चलिए friends, हम इस Potato snacks को बनाना शुरू करते हैं। अगर आपको video pasand aaye तो प्लीज़ video को like और share karna na Bhule. इस Potato snacks को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे तीन बड़े साइज़ के बॉयल्ड आलू लिए हैं, जिसे मैंने अच्छे से बॉईल करके छिलका उतार लिया है। अब हम इसे कद्दूकस करेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक बाउल लिया है, इसमें हम आलूओं को कद्दूकस करेंगे। आप चाहें तो पोटैटो मैशर की मदद से भी आलूओं को अच्छे से मैश कर सकते हैं, ताकि इसमें आलू का कोई बड़ा गुठली ना रहे। तो आलूओं को हमें अच्छे से इस तरह से कद्दूकस करना है। यहाँ पे मैंने आलूओं को अच्छे से कद्दूकस कर लिया है और अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम इसका जो मेन इंग्रेडिएंट है वो हम ऐड करेंगे, ये है लहसुन। यहाँ पे मैंने दस से बारह लहसुन की कली को बिल्कुल बारीकली इस तरह से चॉप कर लिया है। तो इसमें जो फ्लेवर आता है गार्लिक का वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो आप भी इसी तरह से इसमें थोड़ा सा ज़्यादा गार्लिक डालें। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन थर्ड छोटी चम्मच black pepper powder, काली मिर्च का पाउडर, और साथ ही हम इसमें ऐड करेंगे आधी छोटी चम्मच Chilli flakes. अगर आपके पास Chilli flakes नहीं है तो आप इसमें नॉर्मल मिर्ची का पाउडर ऐड कर सकते हैं। और साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे नमक स्वाद के अनुसार। और अब हम इसमें डालेंगे तीन बड़ा चम्मच breadcrumbs. मैंने यहाँ पे नॉर्मल जो ब्रेड होता है, फ्रेश ब्रेड, उसे ग्राइंडर जार में ग्राइंड करके breadcrumbs बना लिए हैं। और साथ ही हम इसमें डाल देंगे दो बड़ा चम्मच चावल का आटा, rice flour. अगर आपके पास चावल का आटा नहीं है तो आप इसकी जगह पे अरारोट पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। और अब हम सभी चीज़ों को एक साथ मिक्स करके इसका एक डो बनाएंगे। तो इस तरह से हम मसल लेते हैं हाथ की मदद से। अगर आपको लगे डो गीला सा है तो आप इसमें थोड़े से breadcrumbs और भी ऐड कर सकते हैं। तो इसी तरह से हम डो बना के तैयार कर लेते हैं।
तो यहाँ पे देखिए डो हमारा बनके तैयार है और इसी तरह का डो चाहिए हमें, बहुत ज़्यादा गीला और बहुत ज़्यादा हार्ड भी नहीं। तो इस डो को बनाने में मैंने दो बड़ा चम्मच और breadcrumbs इसमें यूज़ किए थे क्योंकि ये थोड़ा सा गीला सा लग रहा था। तो अब हम इसे एक से डेढ़ घंटे के लिए फ्रिज में रख देंगे सेट होने के लिए। उसके बाद हम इसका आगे का प्रोसेस करेंगे। तो चलिए हम इसे रख देते हैं। यहाँ पे देखिए डो को मैंने निकाल लिया है लगभग एक घंटे के बाद और ये थोड़ा सा सेट हो चुका है। अब हम इसके नगेट्स बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने एक प्लेट रख दिया है और हाथ को थोड़ा सा ग्रीस कर लें ताकि ये डो डो है वो चिपके ना। तो अब हम इसके छोटे-छोटे इस तरह से पोर्शन लेंगे और इसे हम इस तरह से शेप दे देंगे। आप इसे कोई भी शेप में बना सकते हैं, लंबा या फिर गोल, किसी भी शेप में बना सकते हैं। मैं यहाँ पे इसे थोड़ा सा इस तरह से लंबा शेप दूंगी ताकि देखने में अच्छा लगे और छोटा-छोटा ही आप इस तरह से बनाएं। तो सारे हम इसी तरह से बना के तैयार कर लेते हैं और आप इस तरह से इसे बना के फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी आपको कभी मन हो खाने का तो आप इसे फटाक से निकाल के फ्राई करके किसी को भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है ये स्नैक्स, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। और हमने जो इसमें गार्लिक डाला है उसका जो टेस्ट है बहुत ही अच्छा आता है। तो सारे हम इसी तरह से बना के तैयार कर लेते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे सारे नगेट्स बना के तैयार कर लिए हैं और अब हम चलते हैं इसे फ्राई करने के लिए। आप इसे इस तरह से बना के फ्रिज में स्टोर करके रख सकते हैं और जब भी मन हो तो आप इसे फ्राई करके खा सकते हैं। यहाँ पे तेल हमारा अच्छा गर्म हो चुका है। इसे फ्राई करने के लिए हमें तेल बहुत गर्म चाहिए। अब हम एक एक Potato nuggets को उठाएंगे और इसमें डाल देंगे। एक बार में बहुत ज़्यादा ना डालें, नहीं तो ये टूट सकता है। और गैस का फ्लेम मीडियम से हाई के बीच में ही रखेंगे। तो यहाँ पे मैंने यहाँ डाल दिया है और इसे हम थोड़ी देर के लिए इसी तरह से छोड़ देंगे। उसके बाद हम इसे एक एक करके पलटेंगे। थोड़ी देर के बाद अब हम इसे एक एक करके पलटेंगे और देखिए इसमें बिल्कुल भी आलू नहीं टूट रहे हैं। और अब हम गैस का फ्लेम मीडियम से लो के बीच में रखेंगे और इसे हम अच्छा क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। देखिए बिल्कुल भी आलू नहीं टूट रहे इसमें। तो इसी तरह से हम इसे फ्राई कर लेते हैं। तो देखिए friends, हमारे सारे Potato snacks फ्राई हो चुके हैं और बहुत ही अच्छा इस पर कलर आया है और देखिए देखने में भी कितना ज़्यादा क्रिस्पी लग रहा है। तो अब हम इसे निकाल लेंगे एक टिश्यू पेपर के ऊपर ताकि इसका जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। और जो हमारे बचे हुए Potato nuggets है उसे भी हम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। इस पर बहुत ही अच्छा कलर आया और देखिए कितना ज़्यादा क्रिस्पी है। तो जो बचा हुआ नगेट्स है उसे भी हम डाल देते हैं। यहाँ पे मैंने सारे Potato snacks को फ्राई कर लिए हैं और ये बहुत ही अच्छे से फ्राई हुए हैं और बहुत ही क्रिस्पी बने हैं। ये ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट है और इसका टेस्ट तो इतना ज़्यादा लाजवाब है कि आप इसे अगर एक बार बनाएंगे तो अक्सर आप इसे बनाएंगे। और इसे आप कभी भी स्नैक्स के रूप में खा सकते हैं, चाय के साथ एंजॉय कर सकते हैं या फिर कभी भी इसे बना के खा सकते हैं। बच्चे बड़े इसे बहुत ही पसंद करते हैं, तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें।
मैं आपको इसकी क्रिस्पीनेस दिखाती हूँ। लगभग एक घंटे हो चुके हैं इसे फ्राई किए हुए और देखिए कितना ज़्यादा क्रिस्पी है। एक घंटे के बाद भी ये इतना ज़्यादा क्रिस्पी है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। ये परफेक्ट Potato snacks है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो फिर मिलते हैं किसी और भी इसी तरह की रेसिपी के साथ। तब तक ले थैंक यू, बाय।